जहां एक और प्रशासन का दाबता की पंचाच चुनाव सांतिपुण करवाई जाएंगे जिसके लिए शुक्रबार सुबा से ही कलेक्टर और एसपी बूदबूद गूम कर इस्तिदी का जायजा ले रहे थे दिन बर सांतिपुण चले मद्दान के बाद दो फेर तीन बजे के लगबग शुरूई मद्गर्णा में भारी बिवाद की स्तिदी बन गई पूरा मामला नर्वदापुरम जिले की सिबनी मालबा विदान सबा छेतर का है जहांके ग्राम बाकाबेडी में सरपंच चुनाओ की मद्गर्णा तो सांति से हो गई लेकिन जब जनपत पंचायत के बाद 19 के जनपत सदस की मद्गर्णा चल रही थी तबी प्रत्यासी रानी जस्वंत पडेल के परिजनों ने बूद केप्शिरिंग करने का प्रयास किय और मतपत्र को फाइडने के साथ साथ एक टी आई सहीत चार पुलिस कर्मियों के साथ मारपिड भी की गई प्रत्यासी के परिजनों में जो नाम सामने आया है वह है बाश्पा के ग्रामिन मंडल अध्यक्षे बरुन रगवनसी का बरुन रगवनसी बाकावेडी पंचाईस से सरपंच का चिनाव जीच चुके हैं लेकिन अपनी रिस्तेदार के जनपस सदस्की मदगणना के दोरान बूत केप्चिरिंग के प्रयास और मतपत्र फाइडने को अंजाम दिया गटना की जानकारी लगते ही मोके पर प्रशासनिक अधिकारियों के साथ साथ बारी पुलीस बल भी पहुँच गया था नर्वदापुराम कलेक्टर निरसी और एसपी गुरुकरन सीय ने भी बाकावेडी पहुच इस्तिदी की जानकारी ली पीठसी नदिकारी के शिकायत पर भाज़पा ग्रामीन मंडल अधियक्च साहित 15 आने आ लोगों पर पुलीस ने मामला दर्ज कर अरोपियों की तला सुरू कर दी है अधिकारी के शाथ में गुष्टर ने लिए और उनके अन्य साथियों के दोरा पीठसी नदिकारी के कश्में घुटकर उनके साथ गाली गलोच की गई उनके साथ मारवीट की गई और वहां पर जो रखे मतपच थे उनको पाड़ दिया गया और वहां पर उपस से पुलिस कर्मचारी के दोरा वी उनके साथ मालगपीड की गई और इसी घटना के करम में पीटा थी माधिचारी कोरा एपाया दर्श की जा रही है और आरूपीं की तलाश की जा रही है अभी वरुन रगवशी के साथ अन्य लोगों के दस-फंद्रा लोगों के नाम बताए हैं जो भी क्लियर नहीं है उन्हें क्लियर करके उनकी कलाश की जाए जिसमें कुलिस कर्में पार वाहां पे लगवाग पास से छे पुलिस कर्में उपस कुलिस मदान के इंद्र करमां के 143 बाका बेड़ी पर मतड़ना होने के पश्यात जब मतड़ना पत्रक्त बनाये जा रहा था और पूरी चीजों को स्कील कि जा रहा था उससे बाद कुछ लोगों ने आकर के वहां पर कुछ मतपत्र पाड़े हैं इसके समद्ध में पुरा प्रती मतड़न के इंद्र कुछ फुलिस कर रही है और पीटा से किसी सा मात्रिक की गई है उसके पूरा जो है फायर दर्च की जा रही है और आगे सारवाई की जाएगी